और चलिए अब जितने भी क्रिकेट प्रेमी हैं उनके लिए एक बड़ी खबर आपको बताते हैं कि आज ipl में कौन-कौन सी टीमें हैं जो कि आपस में भिड़ने वाली हैं। तो आज ipl के अंदर, जहां ipl के अंदर जो लगातार मैचेस चल रहे हैं उसमें कई ऐसी टीमें हैं, कई ऐसे धुरंधर खिलाड़ी हैं जो कि अपने परफॉर्मेंस से लगातार दर्शकों का मन लुभा रहे हैं और दर्शक वो जो कि टीवी पर इस वक्त उन्हें देख रहे हैं। तो आज ipl में जहां kolkata knight riders और सनराइजर्स हैदराबाद के बीच मैच होना है, काफी टक्कर का यह मुकाबला आज का माना जा रहा है। Dinesh Karthik versus David Warner की आज भिड़ंत होगी ipl में और ये दोनों ही टीमें बेहतरीन परफॉर्मेंस करती आ रही हैं। इंडियन प्रीमियर लीग का ये आठवां मुकाबला आज है और आज मुकाबले में Kolkata Knight Riders versus Sunrisers Hyderabad के बीच आज ये मुकाबला रहने वाला है। तो इंडियन प्रीमियर लीग में आज जहां लगातार दिनेश कार्तिक और डेविड वार्नर बेहतरीन परफॉर्मेंस देते रहे हैं, आज इन्हीं दोनों कैप्टन्स के बीच बड़ा मुकाबला होने वाला है। जहां इससे पहले शुक्रवार को दो बार की चैंपियन रही kolkata knight riders का सामना दो हज़ार सोलह के खिताब अपने नाम करने वाली सनराइजर्स हैदराबाद से जहां आज होगा। और दोनों ही टीमों के बारे में एक बात कॉमन है कि दोनों ने ही इस टूर्नामेंट में हार के साथ शुरुआत की। डेविड वार्नर की कप्तानी में सनराइजर्स हैदराबाद को ipl के पहले मैच में विराट कोहली के रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु के हाथों दस रन की करीबी से हार का सामना करना पड़ा था। और इसके अलावा kolkata knight riders को डिफेंसिव चैंपियन मुंबई इंडियंस के खिलाफ उनचास रन से हार का सामना करना पड़ा था। केकेआर को उम्मीद होगी कि उनके विदेशी खिलाड़ी इस मैच में अपनी चमक बिखेरेंगे, क्योंकि पहले मैच में कई स्टार खिलाड़ी अच्छा प्रदर्शन नहीं कर पाए थे। टूर्नामेंट में सबसे महंगे बिके तेज तर्रार जहां पेट कमिंस ने मुंबई के खिलाफ अपने तीन ओवर में उनचास रन लुटा डाले। वहीं बल्लेबाजी में इयॉन मॉर्गन और आंद्रे रसेल जैसे धुआंधार खिलाड़ी जल्दी पवेलियन लौट गए। बेंगलुरु के खिलाफ मैच में हैदराबाद के कैप्टन डेविड वार्नर मात्र छह रन बनाकर जल्द ही आउट हो गए थे। लिहाजा उनकी कोशिश होगी कि इस मैच के साथ वे अपनी फॉर्म में वापसी कर सकें और टीम को जीत मिले। पहले मैच में टीम के टॉप ऑर्डर ने अच्छा प्रदर्शन किया, लेकिन लोअर ऑर्डर में टीम के लिए चिंता बढ़ी थी, जहां लगातार अब इस टीम के सभी खिलाड़ी हैं जो कोशिश कर रहे हैं कि इस बार का जो मैच हो वो यादगार हो। ipl में इससे पहले इन दोनों ही टीम्स का जो मुकाबला रहा है वो फैंस के लिए बेहद निराशाजनक रहा है, लेकिन आज जो आठवां मुकाबला है उसमें दिनेश कार्तिक और डेविड वार्नर की दोनों की टीमें अपने बेहतरीन प्रदर्शन के लिए उठेंगी और मैच ऐसा होगा जिसमें सभी का बेस्ट दिखेगा, ये उम्मीद फिलहाल इन दोनों ही टीम्स के फैंस कर रहे हैं। तो kolkata knight riders और सनराइजर्स हैदराबाद के बीच आज ipl का आठवां मुकाबला होने वाला है और इन दोनों ही टीम का अगर पिछले ipl सीजन की बात की जाए तो अच्छा परफॉर्मेंस रहा है। बेशक से इस सीजन में अच्छा परफॉर्मेंस उनका निकल कर नहीं आया, लेकिन दिनेश कार्तिक और डेविड वार्नर की टीमें आज प्रयास करेंगे कि जो दाव उन पर लगाया गया है इस सीजन में वो उस पर खरे उतरे और अपने फैंस को निराश ना करें। तो kolkata knight riders और सनराइजर्स हैदराबाद के बीच आज ipl का आठवां मुकाबला होने जा रहा है, जहां आपको बता दें कि kolkata knight riders का सामना दो हज़ार सोलह के खिताब विजेता सनराइजर्स हैदराबाद से आज होगा और दोनों ही टीमों के बारे में ये बात एक कॉमन है कि दोनों की ही इस टूर्नामेंट में जो शुरुआत हुई थी वो हार के साथ हुई थी, एक निराशा के साथ हुई थी, लेकिन लाजमी है कि कोई भी टीम इस हार को दोहराना नहीं चाहता है और यही वजह है कि आज का जो ipl मुकाबला रहने वाला है वो सभी क्रिकेट प्रेमियों के लिए एक बेहतरीन मुकाबला देखने के लिए साबित हो सकता है। तो ये इस वक्त की एक अहम खबर खेल जगत से जुड़ी हुई, जहां दिनेश कार्तिक और डेविड वार्नर की टीमें आज आपस में भिड़ेंगी और साथ ही देखा जाएगा कि किस तरह से ये टीमें अपना परफॉर्मेंस बेहतरीन बनाती हैं। और चलिए अब खबरों में आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं।